आपके पेज नमबर 19 पे आपने क्या करना है देखो पचे इसमें लेफ्ट हैंड साइड में आपको डियर दिया हुआ है और राइट हैंड साइड में आपको जिराफ दिया हुआ है इन दोनों को मिला के आपने यहाँ पे composition with animal draw करना है ठीक है बटे तो देखो ध्यान से देखना मैं आपको डियर और जिराफ दोनों draw करना सिखाएगी यह देखो सबसे पहले हम डियर draw करते हैं डियर को draw करने के लिए क्या करना है यह देखो step 1 में हमें डियर का face और यह देखो neck यह draw कर लिए तो अब हम कैसे करेंगे पहले देखो मैं ने ऐसे एपनी white file में rectangular box draw कर लिया मैं की बुक old है इसमें draw हुआ हुआ है तो इसलिए मैं white file में draw कर लिए अब यह देखो face बनाने के लिए सबसे पहले यह देखो यह ऐसे स्लिपिंग लाइन लगाने है ठीक है उसके बाद यह ऐसे standing line अब क्या है यह slipping line पे ऐसे कर देना है यह देखो अब यहां से ऐसे ear की shape देखो अब इसी को हम यहां से अपने हाथ को ऐसे बढ़ाते हुआ ले आएंगे तो यह deer की neck बन जाएगे ठीक है अब यहां से देखो face को complete करते हैं deer के यह देखो मैं के hand को move करता हुआ देखो कि मैं का hand कैसे move हो रहा है अब देखो यह हमारी neck draw हो गई यह देखो यहां तक ठीक है अब हमने क्या करना है यह deer की यह देखो back draw करने है तो अब हम इसको यह यहां से यह देखो यह देखो यह से लिक आएंगे इसको यहां से कर देते हुए यह देखो अब हमने deer की tail draw करने है यह देखो ठीक है अब यह देखो मैं के hand को देखो विटे move होते वे ध्यान से observe करो मैं पैंसिल थोड़ी dark चला रही है आपने light चलानी है अब हमने क्या करना है यह deer के front को cover करते हैं यह देखो अब यहां से deer की leg ले आओ leg हमने इतने हाफ ही बनानी है क्यों क्योंकि नीचे हम grass बनाएंगे ठीक है यह देखो नीचे हम grass बनाएंगे अब यह देखो पेट को वाला portion cover करते हैं यह देखो और यह दूसरी leg भुक में से देख के ध्यां से यह दो बुटा अब हमारी वान टू थ्री लेट्स होगी फूर्थ भी करें अब हमें क्या परना है यह देखो यह के बीच में एक लाइन है तो वह भी ड्रॉ कर देना है आई का क्या है सरकल है देखो स्मॉल सरकल है तो हम ले वह भी ड्रॉ कर देना है ठीक है अब देखो मूर की शेप थोड़ी सी गड़ बढ़ा रही है तो इसको हम ठीक कर देंगे यह देखू यह ऐसे कर देके अब यहां पर हम नोस ड्रॉख कर देंगे और यह देखू यह फेज यह को गया हमारा डियर ड्रॉख बीच में क्या रहागी यह ओवल शेप के सरकल रहागी आपने इसे ड्रॉख कर देने हैं ठीक है बिटे यह देखू हो गया हमारा डियर ड्रॉख अब नीचे हमने क्या करना है ग्रास ड्रॉख कर देने हैं तो आती है ना सबको ग्रास ड्रॉख करने यह देखू ऐसे हो गई ड्रॉख HOगई ट्रॉख अब हमारा दूसरा क्या था यह कॉम्पोजीशन है पता है कॉम्पोजीशन में पता आपकी विश्या है बट मैम आपको दोनों ड्रो करना सिखा रही है डियर और जिराफ जो आपको ठीक लगे आप वो ड्रो कर सकते हो अब जिराफ को ड्रो करने के लिए भी यह देखो सबसे पहले हम फेस की शेप देंगे मैम के हैंड को देखो बेटे मूव होता हुआ बहुत ध्यान से ठीक है अब हमने क्या करना है जिराफ की नेक देखो सौरी कितनी लंबी है तो अब हमने भी यहां पर यह देखो इसकी नेक को ऐसे लोंग लेके आना है यहां से हम जिराफ के पेट को कवर करेंगे यह ठीक है पेटे अब हम यहां से जिराफ की बैक को लेके आएंगे अब बैक को यहां से कवर करते वे टेल लेके जाएंगे अब यहीं से यह देखो ऐसे जिराफ की लेग लेके आएंगे अब यहां पे यह फ्रेंट वाली लेड लाएंगे बुक में उब्जर्व करके आप करते चलोगे ठीक है बिटे अब यह देखो यहां से पेट को कवर करेंगे कर दिया अब यह थर्ड लेक यह देखो ठीक है यह देखो जिराफ की फोर्ट लेक विड्रो हो गई होगी ना यह थोड़ा सा कर्व जाद हो गया इसको कम कर देखो यह यहां से लिया ठीक है बटे देखो हो गया ना अब हमारा क्या रह गया आई रह गई अब देखो आई अब यहां पर नोस अब देखो यह फेस की एक लाइन ठीक है बटे यहर के बीच में यह देखो एक बोक्स अब आपको पता है जिराफ की बॉड़ी में ऐसे बोक्स होते हैं कहीं कहीं आप ड्रो कर दो रेक्टांगुलर बोक्स कहीं बिग बोक्स कहीं स्मॉल ठीक है पिटे जैसे आपको ठीक लगे यह देखो पिटे ऐसे यह ट्रेंगुलर सिकल जैसे आपको ठीक लगे एए पूरी बोडी में बने हुए हैं ठीक है देखो और क्या रह गया हमारा नोस हो गया आई हो गई यह एर कंप्लीट हो गई बोक्स बन गई टेल है लेग्स अब हमारी क्या रह गई ग्रास तो अब आपने क्या करना है यहां से ग्रास को भी बना दना ठीक है बटे अब यह देखो यहाँ पर grass draw हो गई अब grass के नीचे legs आपको complete नजर नहीं आएंगी तो आप इसको erase करते है देखो बटे complete हो गया आपका हो गया ना composition with animals ठीक है बटे अब इससे related आपका page number 18 है ठीक है 18 और 19 यह आपने complete करने हैं आपने अपने book के 19 page तक complete कर लेना है ठीक है बटे ओके बाई thank you have a night